Hello guys and welcome back to the video and आप लोग देख सकते हैं आज हम लोग दोबारा से खेल रहे हैं Roblox और गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग खेलने जा रहे हैं two player piggy tycoon challenge और गाइस इसमें हम लोगों को अपना पिगी बेस बनाना है और उसके बाद बाकी प्लेयर्स को यार हॉन्ट करके खत्म कर देना है।
फ्रॉस्ट भाई लेकिन यार मेरा घर कौन सा है भाई?
अबे इसी घर में आना एक्चुअली में हम दोनों यार सेम ही घर पे काम करने वाले हैं गाइस इसीलिए इस पूरे के पूरे गेम मोड का नाम टू प्लेयर पिगी टाइकून रखा गया है। सो, आप लोग मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना आपको ये वाला आइडिया कैसा लगा। और अभी बिना टाइम पास किए यहाँ पे शुरू करते हैं। तो पहला यार हम लोगों को ड्रॉपर यहाँ पर गाइस सेट करना है। और अबे रुको यार पहले ऐड मत दिखाओ। ओके तो गाइस हमारा पहला ड्रॉपर सेट हो गया है। चॉप तू भी जल्दी जा भाई यहाँ पे क्लिक करना।
वो फ्रॉस्ट भाई दिखा दिखा मेरे को इस ड्रॉपर पे क्लिक करना है ना भाई।
हाँ ये हुई ना बात। तो गाइस अभी देखो एक घर के अंदर दोनों दोस्त मिलके काम करेंगे तो काम जल्दी जल्दी होगा। और ओ भाई फ्रॉस्टी भाव is the richest with 40 dollar देख रहा है मेरे सर पे ताज आ गया गाइस यहाँ पर। इस पूरे के पूरे लॉबी में लगता है हम ही लोग सबसे पहले एंट्री मारे हैं और इसके वजह से गाइस हम लोगों को यहाँ पर फ़र्स्ट प्लेस की पोजीशन को हासिल करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई है। लेकिन गाइस अभी अभी देखो क्या है गेम जस्ट स्टार्ट हुआ है। जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएँगे वैसे वैसे पता चलेगा कि इस पूरे के पूरे जो पिगी का घर है और पिगी मॉन्स्टर है गाइस उसके पावर क्या क्या है और हम लोगों को उसमें से कौन से कौन से पावर यूज़ करने को मिलते हैं। और तो और यार उन पावर्स का इस्तेमाल करके हम लोग कितने दर्दनाक तरीके से सामने वाले प्लेयर्स का कत्ल करने वाले हैं। ओ भाई सामने में एक बंदा और आ गया चॉप तेरे को दिखाई दे रहा है क्या?
फ्रॉस्ट भाई धीरे धीरे लोग ज्वाइन कर रहे हैं भाई।
ऑल राइट गाइस तो जैसे ही हम लोगों का फ़र्स्ट फ्लोर रेडी हो जाएगा हम लोग भी यहाँ पर यार उसको जाकर के मज़ा चखाना शुरू कर देंगे। वेल, फ़िलहाल के लिए तो गाइस अभी चॉप बना हुआ है रिचेस्ट पर्सन हमारी पूरी लॉबी का। तो मिस्टर चॉप आपको कैसा लग रहा है?
फ्रॉस्ट भाई जब तक पूछा कैसा लग रहा है मेरा पैसा छीन लिया भाई।
अरे ये पूरा का पूरा टास्क चेंज होते रहता है। यानी कि करंटली जिसके पास सबसे ज़्यादा पैसा है गाइस वही जीतेगा। और हेलो मिस्टर कैसे है आप? क्या हमारा घर देखना आपको पसंद आएगा? भाई यार ये भाग के चला गया यार इसको हमारा घर ही नहीं पसंद आया।
फ्रॉस्ट भाई जल्दी से दीवार बनाओ भाई मैंने सुना है दीवार बनाने से बहुत अच्छा लगता है घर भाई।
ओ ये देखो गाइस दीवार हमारा लिटरली कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है। ओए तू क्या कर रहा है? निकल यहाँ से भाई साहब। और अब मार दिया। <laughs> ओ भाई मैंने इसके सर पे क्या घुमा के मारा है गाइस
फ्रॉस्ट भाई मेरे को क्यों मार रहे हो? मैं आपका दोस्त हूँ मैं नहीं मरूँगा भाई।
ओके ओके तो गाइज़ आप लोगों ने देखा कैसे हम लोगों ने फ़र्स्ट फ्लोर को अनलॉक करने के बाद पहला वेपन अनलॉक कर लिया है। वैसे ही हम लोगों को यहाँ पर और फ्लोर्स अनलॉक करने हैं और उसके बाद हम लोगों को वेल अलग अलग टाइप के वेपन्स मिलेंगे। तो अब मैं आप लोगों से मिलूँगा यार जब हम लोगों ने थोड़ा अच्छा खासा चीज़ अनलॉक कर लिया होगा ताकि आप लोगों को एक बढ़िया सा यार मैं टूर दे सकूँ। ऑलराइट लेडीज़ एंड जेंटलमैन अब फाइनली हम लोगों ने यहाँ पे वेपन्स अनलॉक कर लिए हैं वन थाउज़ेंड डॉलर के साथ और ये तलवार मिली है चॉप देख मेरे को।
फ्रॉस्ट भाई ये कितना तेज जा रहे हो भाई ये तो सुपर पावरफुल तलवार है भाई जो पिगी मॉन्स्टर किसी को नहीं देता है भाई।
वही तो मैं भी बोल रहा हूँ अरे अरे मेरा बंदा क्या गिर रहा है। लेकिन गाइस इस तलवार की पावर जो है बहुत ही ज़्यादा ओवर पावर्ड तलवार है ये। मतलब आप लोग देख रहे हो कितना चमक रहा है मेरी आँखें। आँखें पूरी की पूरी चौंधी आ गई है यहाँ पर। ओ भाई ये क्या है? गॉडली पावर से गाइस और ये देखो यहीं पर सारे के सारे पिगीज है। लेकिन इनको जगाने के लिए हम लोगों को यार अपना लेवल जो है मैक्स करना पड़ेगा गाइस और उसके बाद थोड़े रोबक्स खर्चा करने पड़ेंगे। तो या अभी देखते हैं अपन लोग उनको जगह पाते या फिर नहीं, लेकिन अभी के लिए फ़िलहाल तो हम ही लोग इस पूरे का पूरे लॉबी के पिगी बन के घूम रहे हैं, क्योंकि यार पिगी का मेन मोटिव है कि बाकी जितने भी प्लेयर्स है उनको आपको मार के खत्म कर देना है, इसके पहले कि यार वो प्रोग्रेस कर पाए। और गाइस हम लोगों ने यहाँ पे अपना सेकंड थर्ड सारे के सारे वॉल बना लिए हैं। चॉप यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा स्लो चल रहा है, जिसकी वजह से हमारा अभी तक यार ये पूरा का पूरा फ़र्स्ट फ्लोर क्लियर नहीं हो पाया है।
फ्रॉस्ट भाई आपके पास पैसा है तो मेरा दीवार बना दो ना भाई।
अरे नहीं बना पा रहा, वही तो मैं अभी चेक करने गया था गाइज, लेकिन ऐसा लगता है जैसे अपन लोग यहाँ पर मिस्टर चॉप का दीवार नहीं बना पाएँगे दोस्तों। तो चलो हम लोग तब तक यार अपना बेस करते हैं यहाँ पर एक्सपैंड, और एक और ड्रॉपर लगाने का समय आ गया है गाइज। और ये क्या लैडर, भाई अगर थोड़ा पैसा और हो गया ना गाइज तो हम लोग लैडर लगा करके सेकंड फ्लोर की तरफ़ जा सकते हैं। और फिर सेकंड फ्लोर पे गाइज मैंने सुना है कि बहुत ही ज्यादा ओवर पावर्ड आइटम्स है। और तो और गाइज थर्ड फ्लोर भी एक फ्लोर है जिसके ऊपर हम लोगों को थैनोस का जो गॉन्टलेट है ना वो मिलता है, जैसे चुटकी बजाते के साथ आधा का पूरा मैप गायब कर सकते हो अगर दो बार बजा दिया तो। ऑलराइट, तो यहाँ पे गाइस हम लोगों ने अपना लैडर प्लेस कर दिया है, लेकिन इट सीम्स लाइक कि सिर्फ़ लैडर प्लेस करने से कुछ नहीं होने वाला, हम लोगों को नया फ्लोर भी खरीदना पड़ेगा जिसके पैसे हमें यहाँ पर से मिलेंगे। तो गाइस लगभग 1.4 thousand dollar I think it totally sufficient नहीं भाई, हम लोगों को 2000 डॉलर चाहिए और मैं चॉप का लैडर भी नहीं खरीद पा रहा हूँ।
फ्रॉस्ट भाई मेरा लैडर कहाँ से खरीदोगे? मेरा लैडर मेरे को खरीदने दो भाई।
ओके तो गाइस अभी भी नॉन स्टॉप हम लोग यहाँ पे, अबे तू अटक कैसे गया भाई?
फ्रॉस्ट भाई मेरे को मदद करो ना यार।
अच्छा रुक, तलवार से मदद करता हूँ। <laughs> एक काम कर, रीसेट बटन दबा दे तो निकल जाएगा। ओके सो गाइस हम लोगों के पास हो चुके हैं 12,000 से भी ज्यादा डॉलर्स और अभी हमारे बेस के पास यार बंदे आ रहे हैं। ओए चॉप इसको मार यार, ये परेशान कर रहा है।
ओए रुक, थोड़ी ऐसी थी तैसी सामने तो आ भाई।
और अब बाप रे घंटा सा लेके चला गया। <laughs> मेरे को इतना फनी लग रहा है यार, ये बंदा भाई ऐसे भागा है ना उसके सामने, सामने वाले का पसीना छूट गया होगा। मैं भागो, कोई पागल आदमी रहता है इस घर में। अबे तू क्या चाहता है कि हमारे पड़ोसी यार हम लोगों से नफरत करने लगे?
फ्रॉस्ट भाई आप लोग का यही गोल है भाई, सबको मारने का है।
ओके गाइस हम लोग थोड़े देर में लोगों को ढूंढ ढूंढ के मारना भी शुरू करेंगे। And I mean it's the goal यार, अगर आप इस पूरे के पूरे लॉबी के राजा हो, यानी कि आप किंग प्लेयर हो, तो आई I mean mean, आप अपने दूसरे प्लेयर्स को थोड़ा तो डोमिनेट कर सकते हो। आई I mean mean, यार मजा कैसे आएगा, पिगी भी तो यार यही करता है। और हम लोगों का गोल है गाइस इस गेम के अंदर सबसे बेस्ट पिगी बनना। तो लेट्स गो गाइस, इस पिगी के वर्ल्ड में हम लोग थोड़ा और अमीर हो जाते हैं और उसके बाद एक वेपन क्रेट अनलॉक करके और उसके बाद इन लोगों को ट्रोल किया जाएगा।
फ्रॉस्ट भाई चलो चलो मैं भी आ गया भाई।
ओके गाइस चलो चलो जल्दी चलते हैं, यहाँ पे रेड मारने का समय आ गया है। तो सबसे पहला बंदा जिसको हम लोग मारेंगे वो है ये पिंक घर वाला। और मेरे को शुरू से ही ये बंदा पसंद नहीं आता है गाइस, तो हम लोग इसको सबसे पहले टपकाएंगे। हमारे घर में बहुत आ रहा था। हेलो मिस्टर, मरने के लिए तैयार हो जाओ। ये जुम, अरे भाई क्या स्पीड थी।
फ्रॉस्ट भाई ये देखो भाई, मुंह पे मार के इसका मुंह तोड़ दूंगा मैं।
<laughs> तेरे मारने के पहले मेरी स्पीड देखी तूने भाई, एक पलक झपकते के साथ उस बंदे का हम लोगों ने यार सर धड़ से अलग कर दिया। और यही मौका एक और बार इसको सबक सिखाने का, मेरे चॉप को अकेला छोड़ दे भाई, ये ले। और बच कैसे गया, मर जा मर। ओ देखा गाइस क्या मारा है हम लोगों ने, एकदम ऑसम था भाई। हम लोगों ने यार अपने घर के जो दरवाजे हैं उनके ऊपर लेजर्स भी अटैच कर दिए हैं ताकि बंदे यार इतनी इजीली हम लोगों के वर्ल्ड में घुस ना पाए और हम लोग जब चाहते हैं गाइस उनके घर में घुस सकते हैं, क्योंकि आपको तो पता ही है यार यो लोग जो है यूजुअली रोब्लॉक्स अकेले खेलते हैं और ये पूरा का पूरा गेम का कॉन्सेप्ट ही ये है कि दो प्लेयर होने चाहिए तब आप बढ़िया तरीके से खेल पाओगे। और गाइस यहाँ पर बहुत महंगे महंगे ड्रॉपर्स हैं जिनसे हम लोगों को बहुत ज्यादा पैसों की कमाई होने वाली है, लेकिन यार मेरे पास पैसे ही नहीं है। तो चलो जल्दी से अपन लोग पैसे इकट्ठा करते हैं। एक्चुअली मेरा मनी प्रिंटर यार बहुत पैसे प्रिंट करता है। ये देखो मैं बस दो मिनट के लिए क्या गया, इन भाई साहब ने लगभग साढ़े तीन लाख रुपए प्रिंट कर दिए और अब फाइनली हम लोग सबसे बेस्ट क्वालिटी का जो ड्रॉपर है गाइस वो खरीद पाएंगे। और यहाँ पर सेकंड फ्लोर पे यार हम लोगों को गन्स देखने को मिलती है गाइस। मैंने गन की पावर टेस्ट आउट की है, उतनी ज्यादा जबरदस्त नहीं है। वैसे मैं आप लोगों को फिनाले में एक बहुत ही अच्छा टूर दूंगा जिसमें मैं आपको हर वेपन की ना खासियत को अच्छे से एक्सप्लोर करके दिखाऊंगा गाइस। और मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आखिर में यार इस पूरे के पूरे पिगी वर्ल्ड में जब आप हमारे इतना अमीर हो जाते हो तो कैसी कैसी चीजें आप कर पाते हो।
फ्रॉस्ट भाई चलो फिर से मारते हैं भाई।
ऑलराइट, किसको किसको मारेंगे भाई? यहाँ पे लगता है गाइस दो तीन लड़के नए नए आ गए हमारे वर्ल्ड में। ओ हेलो सर, आप एक बार रिस्पॉन पॉइंट से तो निकलो। अच्छा मैडम जी है, मैडम जी आपको तो नहीं मार पाऊंगा लेकिन इसको जरूर मारूंगा। देख भगता का है। <laughs> भाई ये बहुत तेज मारता है बंदों को। मतलब यार वो बेचारा जब तक रियलाइज किया ओ शिट मेरा मौत मेरे तरफ भागते हुए आ रहा है, तब तक हम लोगों ने उसका गेम बजा डाला। अबे छुपता का इधर, अरे मार दिया।
फ्रॉस्ट भाई रुको भाई, उसका बदला लूंगा मैं आपसे भाई।
अरे मेरे से क्यों लेगा, उससे लेना।
फ्रॉस्ट भाई मेरा मतलब वही है भाई, मैं उससे लूंगा।
अरे मेरा वेपन भी चला गया यार, अब इस गंडासा से मारना पड़ेगा। इधर आ, इधर आ, मर मर <laughs> जल्दी निकलो। ओके तो मिस्टर चॉप मैंने अपना बदला ले लिया, तुम्हें लेने की जरूरत नहीं है यार। और अब गाइस चलते हैं अपना थर्ड फ्लोर को भी यहाँ पे टोटली मैक्स आउट कर देते हैं और उसके बाद आपको एक पूरे के पूरे मैंशन का एक लजीज और जबरदस्त टूर देंगे गाइस। और उसके बाद दो तीन प्लेयर्स को डोमिनेट करेंगे। और अभी हम लोग रिचेस्ट है, मतलब हमारे सर पे जो ये ताज लहरा रहा है यार ये कभी भी जाने वाला नहीं है गाइस, मैं आप लोगों को बता देता हूं। और यहाँ पर हम लोगों का यार वो सीक्रेट पोशन है गाइस और वो गन है जिसकी मैं बात कर रहा था। ये देखो इस पोशन को पीते के साथ हमारा बंदा इतना तेज हो जाता है ना जैसे कि फ्लैश साक्षात हम लोगों को अपनी पावर यार लोन पे देके गया है। और अब देखो मैं इसको मारूंगा, ये ले गन की गोली खा। अबे गन तो बहुत यूजलेस है भाई। अबे मर जाना यार भाई, क्या टट्टी चीज है। नहीं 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 नहीं, नहीं मार के चला गया यार। अरे भाई चॉप क्या कर रहा था तू?
फ्रॉस्ट भाई आप क्या कर रहे थे यार, सामने में क्यों खड़े थे?
अरे यार एक तो ये गेम है भाई, दिन भर का ऐड दिखाते रहता है, उसके चक्कर में मैं उसको हटाने के चक्कर में मारा गया, इसीलिए मेरे को रोब्लॉक्स बिल्कुल पसंद नहीं है गाइस, बहुत ज्यादा ऐड दिखाते हैं ये लोग।
फ्रॉस्ट भाई तो खरीद लो ना, फिर ऐड नहीं दिखाएंगे भाई।
अबे यार तू गजब आदमी है भाई। मैं कोशिश कर रहा हूँ गाइस आप लोगों को वो एक्सपीरियंस देने का जो एक यूट्यूबर यूजुअली नहीं देता है। देखो यार हम लोग तो अपने पैसे खर्चे करके आपको यार अच्छा गेम प्ले दे सकते हैं, लेकिन फिर आप लोग खेलोगे तो आपको मजा नहीं आएगा। मैं चाहता हूँ मैं आपको वो एक्सपीरियंस दूं जब आप लोग खुद गेम खेलोगे तो आपको भी वही फीलिंग आएगी, एकदम same to same. All right तो मिस्टर अपना बदला मैंने आपसे ले लिया है और आइंदा अपने औकात में रहना। हमारे घर में अगर कदम रखने की कोशिश की तो भाई बहुत जोरों से पिटेगा हमारे हाथों। ये ले एक और बार मारते हुए, अरे चॉप को मार दिया भाई, क्या प्रो लड़का है। सुनो सुनो सर, सर एक और बार मर जाओ सर, मेरे दोस्त को ऐसे नहीं मार सकते हो तुम। ये मर गया भाई, देख रहे हो गाइस। ऑलराइट सो गाइस हम लोगों का बिल्डिंग यहाँ पे फिनिश हो चुका है और मैंने आप लोगों को जो टूर प्रॉमिस किया था वो आ चुका है। ये देखो कितना खूबसूरत लग रहा है हमारा बिल्डिंग सामने में से। ये मेरा गेट है, राइट वाला चॉप का गेट है। यहाँ पर से आते हैं हम लोग अपना पैसा कलेक्ट करते हैं। यहाँ पे हम लोगों ने ड्रॉपर्स लगाए, यहाँ पे हम लोगों ने वेपन्स लगाए, अलग अलग टाइप के वेपन्स आप लोगों को मैंने यार ये चीज दिखा चुकी है पहले। अब चलते हैं अपन लोग सेकंड फ्लोर पे। तो सेकंड फ्लोर पे भी यार हम लोगों ने सेम कंस्ट्रक्शन लेआउट को फॉलो किया है, बहुत सारे ड्रॉपर्स लगा दिए गाइस। और अबे टॉर्च को बंद कर यार, पूरे आग फूट जाएंगे मेरे। ओके तो गाइस यहाँ पे हम लोगों ने अपना सीक्रेट पोशन और गन को छुपाया है, जो कि मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में अभी दिखाया थोड़ी देर पहले। और तो और ये है हमारा थर्ड फ्लोर, इसके ऊपर हम लोगों को थैनस का गॉन्टलेट देखने को मिलता है, लेकिन ये गॉन्टलेट पता नहीं क्यों काम नहीं कर रहा है यार। मैंने और चॉप ने बहुत कोशिश की इसको काम करवाने की, लेकिन ये जो अजीबोगरीब गोल कलर की चीज है गाइस, सिर्फ यही हमारे काम आ पाती है और ये मेरे बस चारों ओर घूमती है और लोगों को बिजली के झटके देती है। सच बताऊं तो यार थर्ड फ्लोर का वेपन यार काम नहीं आया हमारे, इससे ज्यादा काम तो मेरे को फर्स्ट फ्लोर का ये, ये, ये रेनबो स्वॉर्ड लगता है गाइस। एक तो आप दुश्मन के घर में घुस जाओ, मारते हुए निकल जाओ उसको <laughs> मतलब कि यार जब तक उस बंदे को रियलाइज हुआ उसके साथ हो क्या रहा है, हम लोगों ने उसकी बैंड बजा दी। और तो और ये मैडम जी यार सबके घर में घुस के उनको मार रही है यार। चॉप तो क्या कर रहा है?
फ्रॉस्टी भाई रुको, मैं इनको सबक सिखाता हूँ भाई, हम हमें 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 ऐसे नहीं मार के जा सकती है ये।
ओके तो गाइस देखा आप लोगों ने, हम लोग अभी लिटरली 76.5 थाउजेंड डॉलर्स के साथ यहाँ पे टॉप प्लेस पे खड़े हैं और किलिंग स्प्री पे। यही होता है यार जब आप किसी पूरे के पूरे गेम में ना टॉप प्लेयर से पंगा लेते हो। और इस बंदे के पास यार हमारे जैसे चॉप के जैसा सेकंड प्लेयर नहीं है, जिसकी वजह से इसका बिल्डिंग पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है। बेचारे के लिए बुरा लग रहा है। सर जी बोलो तो अपन लोग मदद कर दे। अरे मार दिया यार, आई एम सो सॉरी यार, हम लोग पिगीज तो नहीं बन पाए, लेकिन यार हम लोगों ने पिगी के जैसा डिस्ट्रक्शन जरूर मचाया है। और हाँ ट्रस्ट मी, ये पिगी मैप ही है। सो गाइस आई थिंक इस वीडियो के लिए इतना काफी था। आई होप आप लोगों को यार हमारा ये रोब्लॉक्स का टू प्लेयर पिगी टाइकून देख के पसंद आया होगा। Alright, see you in the next one, until then stay frosty.